Karnataka में विधानसभा चुनाव के चलते चुनावी सरगर्मी तेज है। Amul बनाम Nandini दूध के मुद्दे ने इस राजनीतिक तपिश को कई गुना बढ़ा दिया है। 10 अप्रैल को Congress नेता DK Shivakumar Hassan में Nandini दूध के पार्लर पहुँचे और Nandini brand को अपना समर्थन दिया। बता दें कि Shivakumar और पूरी Congress party Amul brand की Karnataka में एंट्री का विरोध कर रहे हैं और इसे Karnataka के स्थानीय डेयरी ब्रांड Nandini को खत्म करने की साजिश बता रहे हैं।
Why Modi ji and BJP wants to destroy the pride of every state? And the latest target in this is the state of Karnataka. We are posing a question that what is wrong with Karnataka Milk Federation brand Nandini? Why Modi ji is against? Why Amit Shah ji is against? Why the member of parliaments of state of Karnataka from BJP are against the Nandini?
इस विवाद को लेकर Karnataka में जगह-जगह विरोध प्रदर्शन भी किए जा रहे हैं। तो वहीं बीजेपी नेता अमित मालवीय ने पलटवार किया और कहा कि भारत में Congress पर भरोसा नहीं करने का एक कारण ये भी है कि वो झूठ बोलते हैं। अब उन्होंने गलत सूचना फैलाने का अभियान शुरू किया है कि Karnataka मिल्क फेडरेशन जल्दी Nandini को Amul के साथ विलय करने वाली है, जबकि तथ्य ये है कि बीजेपी ने केएमएफ को मजबूत किया है और Nandini को एक वैश्विक ब्रांड बनाने के लिए काम कर रही है। Amul बनाम Nandini brand का विवाद बीती 5 अप्रैल को शुरू हुआ जब Amul ने एक ट्वीट किया। इस ट्वीट में Amul ने लिखा कि वो बेंगलुरु में दूध और दही उत्पादों की आपूर्ति करेगा। इस ऐलान के बाद Congress ने इसे मुद्दा बना दिया और आरोप लगाया कि Karnataka के स्थानीय दूध ब्रांड Nandini को खत्म करने की साजिश रची जा रही है।
For watching the video. If you like it, please press the like button, share your views in the comment section, and please subscribe to INDIA NEWS TV for more such updates.